सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को पॉर यू कैसे तू ऐसे बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलने के लिए और लाइक बटन प्रेस करें हाई हलो फ्रेंज मैं हरशी आज आपको सुनाने आ रही हूँ हिंदी की कवीत आएं बेटा तो चलो आज हम सिखे पाच तक की गिनती कवीत आके द्वारा बोलो बेटा एक तुम्हें मिलेगा केक बाजार मैं जाऊंगी केक लेकर आऊंगी छोटी छोटी गूरिया को गिनती सिखाऊंगी बोलो बेटा दो, तुम्हें मिलेगा बो बाजार में जाऊंगी, बो लेकर आऊंगी छोटी छोटी गूरिया को गिन तिसी खाऊंगी बोलो बेटा तीन, तुम्हें मिलेगा पीन बाजार में जाऊंगी, पीन लेकर आऊंगी छोटी छोटी गूरिया कोगिन किसी खाऊंगी बोलो बेटा चार तुम्हें मिलेगा हाँ बाजार में जाऊंगी फार लेकर आऊंगी छोटी छोटी गूरिया कोगिन किसी खाऊंगी बोलो बेटा पाच तुम्हें मिलेगा काच बाजार में जाऊंगी, काच लेकर आऊंगी छोटी छोटी गूरिया को गिनती सिखाऊंगी छोटी छोटी गूरिया को गिनती सिखाऊंगी अच्छे लब हम दूसरी काविता शुरू करते हैं वो पता किसकी बारी में हैं? सर्दी के बारे में कैसी सर्दी आई जी कोहुरा कड़े चड़ाई जी छोट छोट पर दुबा लगे सब पर जमी मलाई जी रात रात बर्विष्कर से कड़ते सभी लडाई जी शूरज दादा छिप छिप कर लेते कहीं जमाई जी गात बजे कित कित किष्ने शामत ढ़ाई जी गड़ंप कोड़े कोफी पड़ सबने नजर घड़ाई जी ये कविता के लेखाखे राम नारायां चोदरी जी अभी हमारी कविता है कितली सयानी बड़ी सयानी तितली रानी फूल फूल पे जाती है फूल फूल से रंग चुड़ा कर अपने पंस जाती है बड़ी सयानी तितली रानी मेरा मन लल चाती है जब मैं उसे पकड़ने जाता इदर उदर उर जाती है बड़ी सयानी तितली रानी फूल उर पर जाती है इस काविय के लेखाखे हाईवन श्राय बच्चन जी अब हमारी कविता का नाम है मचली जल की रानी मचली जेल की रानी है, जीवन उसका पानी है, आथ लगाओ तो दर जाएगी, बार निगालो तो मर जाएगी, पानी में डालो तो जी जाएगी, पानी में डालो तो जी जाएगी मचली जल की रानी है, चीवन इसका पानी है आज मंगल वार है, चुहे को भुखार है revision गया डॉक्तर के पास डॉक्तर ने लगाई सुरी चुहा बोला उई उई, उई, चुहा बोला उई आज मंगलवार है, तुहे को भूखार है, भूखा गया डॉक्तर के पास, डॉक्तर ने लगाई सुवींग अभी हमारी जो कवीता है, प्लास्टिक बैक को ना, तो कि हरे को सबचने जैसी है तबक तबक ताता थाया, प्लास्टिक बैक को ना ना भाईया, प्लास्टिक बैक जब खाएगी, तो खाए मर जाएगी तो सोचो बच्चो, मामी दूद कहां से लाएगी, गल्यों में जो पानी घड़ेगा तो रास्ते बंद हो जाएगी तो सोचो बच्चो, हम स्कूल के से जाएगी